हाई गाईएज कैसे हैं आप सब आई होफ आप सब अच्छे होंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज एक बच्चे का मैस् का पीपर है तुमें लें उसके रिकार्डिंग टेस्ट होता है मैं उसके पीपर की फुल त्यारी करवाती हूँ एक test अच्छे से थियार करके उसको देती हूँ और फिर मैं उसे करने के लिए देती हूँ और बीच में मैं उसे कुछ भी नहीं बताती हूँ मैं कहते हूँ कि बटा आप अपने आप ही सारा paper करोगे पहले जितना भी आपको समझ में आ रहा है जब वो वेवी कर लेता है उसके बाद जो चीज उसको समझ नहीं आती हूँ उसे समझा के वो paper करवाती हूँ इसके बहुजूद अगर कोई गलती निकल जाती है तो फिर मैं उसका correction work करवाती हूँ और correction work करवाने के बाद उसको घर के लिए भी homework देती हूँ ताकि उसे दुबारा से कोई उसमें problem ना आए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 7 to 8 pages का यह test मैंने बनाया है और इसमें मैं time limitation भी रखती हूँ paper की तरह जैसे paper में time mention होता है कि इतनी देर में आपको complete करना है वैसे ही तो आगे चलते हैं आप दूसरे बेबी इसके तरफ एक बच्चा जो है हिंदी का work कर रहा है और दूसरे बेबी को मैंने A2L से related look and write दिया है यह nursery का बेबी है उसमें मैंने pictures दी है वो pictures देखके name mention करेगा Hi guys, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक बेबी को school का work मैं करवा रही हूँ यहाँ पर number के according shapes को trace करना है जैसे number one है तो one ही shape को trace करेगा Hi guys, अब मैं video को लेके चलती हूँ आगे तो यहाँ पर कुछ बच्चों को मैंने hindi की reading करवाई वो 2-3 बच्चे खटे reading करते हैं साथ में और उसके बाद जो है mask का जो test मैंने एक बच्चे को त्यार करके दिया था वो अपना mask का test कर रहा था और छोटे बेबी अपना work अच्छे से कर रहे थे तो चेलिए guys मैं वीडियो को करती हूँ यही पर and I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो और आप जो है मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा like करें subscribe करें और अपना opinion आप मुझे comment करके भी दे सकते हैं जिससे मुझे बहुत अच्छा लगेगा और मुझे motivation भी मि देखते हैं और मुझे ठीर सारा प्यार देते हैं तो चेलिए बाई बाई